नमस्कार किसान भाइयों, किन्नू की खेती चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, दिसंबर और जनवरी में लगभग मैंने 40 से 45 रिपोर्ट जो है सोइल एनालिसिस की आप लोगों के द्वारा जो सेंड की गई है मुझे, वो मैंने पढ़ी है और उसके बाद मैंने निष्कर्ष यही निकाला है कि ज़मींदार जो किसान भाई हमारा किन्नू ग्रोवर है वो काफ़ी कंफ्यूज है कि कौन सा शेड्यूल हम अपने बाग के अंदर पाँच साल का है, किसी का छः साल का है, सात साल का है, कौन सा फर्टिलाइज़र जो है हम यूज़ करें अपने फरवरी के मंथ में। तो आज का वीडियो किसान भाइयों रहने वाला है चार साल से लेकर आठ साल के बाग का, जिसमें आपको फर्स्ट शेड्यूल में मैं आपको सुपर का यूज़ करने का तरीका बताऊंगा। सेकंड जो शेड्यूल मैंने तैयार किया है वो है DAP को लेकर, और थर्ड जो शेड्यूल है वो हमारा रहने वाला है फर्टिगेशन का। फर्टिगेशन का मतलब हम सारा का सारा जो फर्टिलाइज़र है, चाहे वो नाइट्रोजन है, फॉस्फोरस है या पोटाश है, किस तरीके से अपना जो है ड्रिप के अंदर फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो पहले हम डिस्कस करते हैं फर्टिलाइज़र शेड्यूल वन, जिसमें हमने सुपर का इस्तेमाल करना है। किसान भाइयों, सुपर का शेड्यूल डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। मैं जो भी यहाँ पर तीन जो शेड्यूल मैंने अलग-अलग साल के बनाए हैं, वो एक कन्वेंशनल मेथड भी बोल सकते हैं उसको, हम उसको लेकर चलेंगे, क्योंकि ये एक तो कॉस्ट इफेक्टिव है और सेकंड इसको जनरल शेड्यूल भी बोलते हैं। वैसे तो जो citrus का शेड्यूल है वो आपकी सोइल की रिपोर्ट देखने के बाद ही ठीक तरीके से बन सकता है। कहीं कैल्शियम कार्बोनेट ज़्यादा है, कहीं मैग्नीशियम कार्बोनेट ज़्यादा है, तो उसको कैसा कम करना है, कौन सा सल्फ़र यूज़ करना है, एलिमेंटल सल्फ़र क्या होता है। वैसे तो ये सब जो डिस्कशन है सोइल रिपोर्ट के बाद होना चाहिए, लेकिन कुछ हमारे किसान भाई है जो सोइल रिपोर्ट अभी अपनी नहीं करवा पाए हैं, उनके लिए जनरल शेड्यूल फॉलो अप हो सकता है। और आज के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं सुपर के फर्स्ट शेड्यूल से। किसान भाइयों, जो आप अभी स्क्रीन पर जो इमेज देख रहे हैं उसमें लिखा है schedule for flood irrigation first. तो इसमें क्या है, सबसे पहले ऊपर लिखा है एज ऑफ प्लांट। हमारा जो प्लांट है वो कितने साल का है, चार साल, five year, six year, seven year, eight year. उसके जो साथ वाला जो कॉलम है उसमें लिखा है यूरिया इन फरवरी हम कितनी देनी है। जैसे चार साल का बाग का हम एग्जांपल लेते हैं तो 320 ग्राम यूरिया जो है हमें फरवरी के मंथ में अपना डाल देनी है फ्लड इरिगेशन करने से पहले। और साथ में जो है सुपर जो है तेरह सौ पचहत्तर ग्राम हम यूज़ करने वाले हैं। किसान भाइयों, आप चीज़ एक ध्यान में रखिए, जितना भी फास्फोरस हमने पूरे साल का देना होता है फ्लड इरिगेशन के थ्रू, वो सारा का सारा फास्फोरस हम फरवरी की फर्स्ट इरिगेशन में देने की कोशिश करेंगे और उसी में ही हमें देना है, क्योंकि फास्फोरस जो है वो प्लांट को एकदम से नहीं मिलता। धीरे धीरे जब जो उसके अंदर H three P O three phosphoric acid बनेगा, फॉस्फेट आयंस निकलेंगे, उसके बाद ही जो हमारा रूट हेयर्स है वो एब्जॉर्ब करता है। इसीलिए हमने जो है फास्फोरस जो है फरवरी में तेरह सौ पचहत्तर ग्राम फास्फोरस देना है। कौन सी फॉर्म में? सिंगल सुपर फॉस्फेट की फॉर्म में। और यूरिया जो उसके साथ जाएगा वो 320 ग्राम जाएगा। यूरिया का मैं आपको बता दूं, पानी लगने से थोड़ा कुछ देर पहले ही आपको यूरिया का जो है छींटा मारना है या अपने जो बाग में खोदी करके उसको मिक्स करना है। उसका कारण ये है, अगर हम यूरिया को ऑन द स्पॉट मिक्स नहीं करते और उसको 24 घंटे से 48 घंटे उसको वैसे ही रहने देते हैं, बिना मिट्टी में उसको मिलाए, तो वोलेटिलाइजेशन जो एक कंसेप्ट है वो फॉलोअप होता है। उसका मतलब ये है कि हमारा जो यूरिया है वो वेपराइज होके एयर में नाइट्रोजन के रूप में निकल चुका है। तो इसमें ध्यान रखना है, 1375 ग्राम तो सुपर चार साल के बाग के लिए और 320 ग्राम यूरिया जो कि हमने फरवरी में देनी है। अब नेक्स्ट कॉलम में लिखा है यूरिया मार्च टू अप्रैल। अब अप्रैल हमने क्या किया है, जितना भी नाइट्रोजन एक साल का हमारे बाग को चाहिए होता है उसको हम तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं। जैसे अब चार साल के बाग को जो रिक्वायरमेंट है वो 960 ग्राम टोटल जो है यूरिया की रिक्वायरमेंट है एक साल की, तो 320 ग्राम हम देंगे उनको फरवरी में। बाकी जो 320 ग्राम बचती है वो मार्च 25 से लेकर अप्रैल 25 तक हमने 320 ग्राम फिर से देना है। और यूरिया जो बाकी बचती है हमारी 320 ग्राम वो आपको जुलाई टू अगस्त में अपने किन्नू के बाग में डालना है। साथ के अंदर जो फार्म यार्ड मैन्योर है, जैसे गोबर की खाद है, कुछ किसान भाइयों ने माइकोराइजा अपना जाइडेक्स का यूज़ किया है बनाने के लिए, उसको जो पोरस करने के लिए, तो उसको हम 40 किलो प्रति प्लांट जो हमारे चार साल का बाग है उसमें दे सकते हैं। यहाँ पर किसान भाइयों, ये मैंने बताया आपको चार साल के शेड्यूल का। अभी हम छः साल के शेड्यूल की ओर डिस्कस कर लेते हैं। अगर हमारा किन्नू का बाग जो है वो छः साल का है तो हमने 480 ग्राम जो है यूरिया देनी है, दो किलो 50 ग्राम जो है उसकी फास्फोरस की पूरे साल की रिक्वायरमेंट रहेगी, जो कि हमने फरवरी में ही देनी है। और जो मार्च के अंदर मार्च 25 से लेकर अप्रैल तक हमने 480 ग्राम यूरिया फिर से देनी है। और उसके बाद जो है 480 ग्राम यूरिया हमारी जो पेंडिंग रह जाती है नाइट्रोजन की पूरा प्लांट का साल का, तो वो हमने जुलाई टू अगस्त देनी है। अब एक क्वेश्चन ये हो सकता है कि कुछ किसान भाई फ्लडी इरिगेशन करते हैं, कुछ ड्रिप से लगते हैं। जैसे फरवरी के अंदर कुछ फ्लड इरिगेशन, पानी बाफर है तो वो फ्लड इरिगेशन का ज़्यादा रखते हैं देने के लिए, तो उसके अंदर हमारा शेड्यूल सेम रहेगा। जैसे छः साल का बाग है तो दो किलो पचास ग्राम हमारी सुपर रहेगी और 480 ग्राम जो है वो हमारी यूरिया रहेगी। बाकी जो यूरिया हमारी पेंडिंग है मार्च टू अप्रैल देने की 480 ग्राम, उसको हम 10 से 12 स्प्लिट डोज में बांट लेते हैं। अगर हम 12 स्प्लिट डोज अपना थ्रू इरिगेशन हम ड्रिप इरिगेशन देना चाहते हैं तो नियर अबाउट हमको 480 ग्राम जो यूरिया हमने मार्च टू लेकर अप्रैल तक देनी है उसको 12 बार में डिवाइड करते हैं, तो लगभग 40 ग्राम हमने पर तीन दिन या चार दिन के बाद उसको चलानी है ताकि हमारा स्प्लिट जो है बारह दिन के अंदर पूरा का पूरा 480 ग्राम यूरिया चला जाए। और इसकी जो फार्म यार्ड मैन्योर है वो रहेगी साठ की जो, साठ के जी। तो ये हमारा शेड्यूल है सुपर का। आप वीडियो को पॉज करके इसका स्नैपशॉट ले सकते हैं और सेव कर सकते हैं ताकि आपको जो है ठीक तरीके से अपना जब शेड्यूल आप मेंटेन करें फेबररी का तो वो आपको ठीक तरीके से समझ आए। सेकंड शेड्यूल की बात करते हैं किसान भाइयों, जो स्क्रीन पे आप अभी स्नैप देख रहे हैं उसमें मैंने जो सेकंड शेड्यूल लिखा है वो हम वो किसान भाई यूज़ कर सकते हैं जो डीएपी डालने के इच्छुक हैं। तो वह वैसे ही जैसे एग्जांपल लेके चलते हैं हम चार साल के बाग के लिए। चार साल के बाग के लिए 480 ग्राम जो है वो डीएपी फरवरी के मंथ में जानी चाहिए और साथ के अंदर 245 ग्राम जो है वो हम यूरिया डालने हैं फरवरी के मंथ के लिए। वही मार्च टू अप्रैल में हमने 245 ग्राम यूरिया फिर से देना है और जुलाई अगस्त में हमने 245 ग्राम यूरिया जो है फिर से देना है। अब एक और एग्जांपल सिक्स ईयर का लेके चलते हैं। छः साल का जो बाग है हमारे किन्नू का, उसकी फॉस्फोरस की रिक्वायरमेंट जो है हम पूरी कर सकते हैं 720 ग्राम डीएपी को यूज़ कर कर। डीएपी के साथ जो हमने तीन सौ पैंसठ ग्राम जो है यूरिया देनी है फरवरी के मंथ में, जो हमारी पेंडिंग यूरिया है वो मार्च टू अप्रैल तीन सौ पैंसठ ग्राम और जुलाई टू अगस्त तीन सौ पैंसठ ग्राम रहेगी। और जो फार्म यार्ड मैन्योर है, एज के हिसाब से आप इस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं, जितने साल का बाग है उसको आप 10 से गुना करके कर सकते हैं। जैसे चार साल का बाग है तो 40 किलो फार्म यार्ड गोबर की खाद, अगर पाँच साल का बाग है तो 50 किलो, छः साल का है तो 60 किलो। इसी तरीके से हम जो है अपना डीएपी का शेड्यूल मेंटेन कर सकते हैं। इसीलिए मैंने इसको जो है एक अलग से आपको स्लाइड बना के दी है, जिसमें हम जो है फ्लड इरिगेशन अगर हमने फरवरी में करना है डीएपी के लिए तो हम ये यूज़ कर सकते हैं। मार्च और अप्रैल के अगर हम चाहें तो वो ड्रिप के थ्रू तीन सौ पैंसठ ग्राम, जैसे अब छः साल का बाग है तो तीन सौ पैंसठ ग्राम यूरिया रिक्वायरमेंट है उसको मार्च टू अप्रैल में, तो उसी को हम बारह जो उस स्प्लिट कर सकते हैं डोज में। जैसे तीन सौ पैंसठ को आप लगभग बारह से करोगे तो तीस इकतीस ग्राम जो यूरिया है पर डे के हिसाब से आपके जो किन्नू के बाग में है वो बाय ड्रिप जा सकती है। अगर आप अप्रैल के अंदर फ्लडी पानी इरिगेशन लगाना चाहते हैं, फ्लडी इरिगेशन करना चाहते हैं, तो तीन सौ पैंसठ ग्राम आप यूरिया का छींटा मारकर उसको सोइल के अंदर मिक्स कर कर दे सकते हैं। अब बात करते हैं हमारा शेड्यूल नंबर थ्री, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कुछ किसान भाई जो है फ्लड इरिगेशन बंद कर चुके हैं और वो सारा का सारा बाग मेंटेन अपना जो है ड्रिप इरिगेशन के साथ करना चाहते हैं। सेकंड, मैं आपको ये बात छोटा सा मैं इसमें भूल गया आपको बतानी कि मैंने जो 40 से 45 रिपोर्ट अपनी जो स्टडी की है उसमें लगभग नाइन्टी परसेंट जो बाग हैं उसमें पोटाश की जो मात्रा है वो काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए मैंने यहाँ पोटाश का जो है आपको जो स्क्रीन पे आप देख रहे हो उसके अंदर पोटाश का मैंने ज़िक्र नहीं किया इसमें। अगर जो किसान भाई पोटाश का अपना सोइल एनालिसिस के बाद रिपोर्ट में चेक करते हैं, अगर कम आती है तो आप लिख लीजिए चार साल के बाग में जो पोटाश जाएगी, एमओपी की बात करता हूँ, तो 80 ग्राम जाएगी और 80 ग्राम हमने डालनी है उसको जुलाई अगस्त में। इसी तरह जो पाँच साल का बाग है उसके अंदर हमने जो है 100 ग्राम पोटाश डालनी है फरवरी के मंथ में और 100 ग्राम पोटाश डालनी है हमने जुलाई अगस्त में। इसी तरह जो छः साल का बाग है उसके अंदर जो पोटाश जाएगी वो 120 ग्राम से 140 ग्राम जाएगी। सात साल का बाग है तो लगभग 200 ग्राम के आसपास जाएगी और आठ साल का बाग है या उससे बड़ा है तो 240 ग्राम से हम 300 साढ़े तीन सौ ग्राम तक जो अपना एज के हिसाब से उसको पोटाश को हम यूज़ कर सकते हैं। पोटाश का जो रिक्वायरमेंट है वो पूरे साल की हमने दो बार में स्प्लिट करनी है। हाफ जो वैसे तो 70 percent of potash we have to use in the February और बाकी की जो हमारी रिमेनिंग 30 परसेंट जो पोटाश है वो हम जुलाई अगस्त में जब अपना यूरिया देंगे तो उसमें भी हम पूरा कर सकते हैं। तो अब च, मैं चलता हूँ आपने थर्ड शेड्यूल में, जिसमें हमने ड्रिप के थ्रू क्या क्या देना है। जो आप स्क्रीन पर अभी थर्ड ड्रिप शेड्यूल देख रहे हैं ड्रिप इरिगेशन का, उसमें किसान भाइयों जो हमने यूरिया यूज़ करनी है एक तो, और सेकंड जो है सत्रह चवालीस यूज़ करना है। सत्रह चवालीस को यूरिया फॉस्फेट भी बोलते हैं, ये हंड्रेड परसेंट जो है सोल्यूबल है वाटर में, तो इसको हम बाय ड्रिप इजीली दे सकते हैं। इसको हमने पंद्रह जो है स्प्लिट डोज में देना है यूरिया को और सत्रह चवालीस को। जिन किसान भाइयों ने मिट्टी चेक करवाने के बाद अगर पोटाश उसमें कम आती है तो चार साल के बाद को हम एसओपी देंगे या एमओपी देंगे 80 ग्राम पर प्लांट के हिसाब से। अब जैसे फरवरी और अप्रैल के अंदर मैं आपको एक एग्जांपल लेके चलता हूँ पाँच साल के बाग का। अब आप शेड्यूल पर देख रहे हैं पाँच साल के बाग में सत्रह चवालीस के नीचे लिखा है तीन सौ ग्राम और यूरिया के नीचे लिखा है चार सौ छियासठ ग्राम। अगर हम इसको फिफ्टीन पे डिवाइड करते हैं तो सत्रह चवालीस को अगर हम तीन सौ से तीन सौ ग्राम जो हमने पाँच साल के बाग में देनी है उसको पंद्रह से डिवाइड करते हैं तो लगभग बीस ग्राम हमारी सत्रह सौ चवालीस और चार सौ छियासठ को हम पंद्रह पे डिवाइड करते हैं तो लगभग तीस इकतीस ग्राम हमारी यूरिया बनती है। तो मान लीजिए हमने पंद्रह फरवरी को हमारा फर्स्ट जो इरिगेशन ड्रिप के द्वारा देना है तो उसमें हम बीस ग्राम तो देंगे अपना सत्रह चवालीस और जो तीस इकतीस ग्राम देंगे हम उसमें यूरिया। उसके बाद हम अठारह तारीख को फिर से जो है बीस ग्राम अपना जो क्या है सत्रह चवालीस और तीस ग्राम के हिसाब से हमने यूरिया देनी है। इसी तरीके से अगर पोटाश हमारी सोइल में कम आती है तो उसको भी हम जो 100 ग्राम एमओपी देनी है 15 से डिवाइड करके तो लगभग 7 ग्राम 8 ग्राम हमने जो है पोटाश अपना एसओपी या एमओपी वो हम दे सकते हैं अपना बाग में थ्रू ड्रिप इरिगेशन।
और जो सेकंड जो है वो जुलाई एंड सितंबर आपके अभी स्क्रीन पे जो दिख रहा है आपको, ये जो बैलेंस हमारा बच जाता है, जैसे यूरिया है चार साल के बाग में दो सौ सैंतालीस ग्राम और जो सत्रह चौवालीस है जिसको यूरिया फॉस्फेट भी कहा जाता है 160 ग्राम देना है और जो एमओपी है 120 ग्राम, इनको हमने 12 स्प्लिट डोजेज़ में देना है। जुलाई से हम स्टार्ट करेंगे 15 जुलाई के आसपास और जुलाई, अगस्त और सितंबर मिड तक जो हमें है वो ये इस तरीके का शेड्यूल फॉलो करना है। किसान भाइयों, आपको आशा करता हूँ कि ये Fertilizer Schedule ठीक तरीके से समझ आया होगा। अगर फिर भी आपको कन्फ्यूज़न है कोई तो आप मेरे नंबर पे कॉल करके अपना Fertilizer Schedule मुझसे डिज़ाइन करवा सकते हैं। आज का वीडियो इतना ही, चलते हैं, धन्यवाद।